नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। पाठ चौदह आपके सामने है। आज हम बात करेंगे शीत युद्ध के परिचय की। एक हल्की फुल्की हम इसकी जानकारी ले लेंगे इस वीडियो में, फिर इसके आगे हम विस्तृत रूप से इस पर चर्चा करेंगे, जिसमें हम महत्वपूर्ण प्रश्नों पर प्रकाश भी डालेंगे। तो चलिए देखते हैं। शीत युद्ध जो था ये 1945 से 1991 के बीच के काल का समय है, ठीक है। अब ये है क्या, वो हम आगे चलकर देख लेते हैं। तो देखिए, अगस्त 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, ठीक है, जिसमें ब्रिटेन और फ्रांस जीत गए पर कमजोर हो गए। इसमें इटली, जर्मनी और जापान हार गए और नष्ट भी हो गए, ठीक है। इस ये द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम है कि ब्रिटेन और फ्रांस तो जीत गए थे लेकिन कमजोर हो गए थे, और इटली, जर्मनी, जापान हार गए और नष्ट भी हो गए। इस स्थिति में इस स्थिति में क्या हुआ, यूएसएसआर जिसको रूस कहा जाता है और यूएसए जो अमेरिका है, ये दोनों क्या हुआ, महाशक्तियाँ बनकर उभरे, क्योंकि एक गुट कमजोर हो गया, दूसरा कमजोर होके नष्ट हो गया। तो इस प्रकार इसका फायदा उठाकर रूस और अमेरिका दो महाशक्तियों के रूप में विश्व भर में उभर गए। उस समय रूस का, यूएसएसआर का प्रधानमंत्री था स्टालिन और यूएसए अमेरिका के राष्ट्रपति थे ट्रूमैन, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बिल्कुल बनता है कि जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ उस समय यूएसएसआर का प्रधानमंत्री कौन था, स्टालिन, और यूएसए का राष्ट्रपति था ट्रूमैन। ये चीजें एकदम आपको ध्यान रखनी है। चलिए, अब क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध में दोनों सहयोगी थे, कौन, स्टालिन और ट्रूमैन। परंतु युद्ध के बाद दोनों में संबंध तनावपूर्ण होने लगे। राष्ट्रपति ट्रूमैन ने बिना पूछे या बिना बताए जापान पर दो परमाणु बम डाले थे। अब मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क दे देता हूँ कि जापान पर कौन से दो शहरों पर परमाणु बम डले थे और किस किस तारीख को डले थे। तारीख और शहर दोनों आप कमेंट करिएगा। तो राष्ट्रपति ट्रूमैन ने जापान पर परमाणु बम डाल दिए बिना किसी से पूछे या बिना किसी को बताए। इससे यह रहस्य खुल गया कि अमेरिका के पास परमाणु बम भी है, इससे पहले पता नहीं था। लेकिन अब स्टालिन और ट्रूमैन के बीच में ये बात खुल चुकी थी कि अमेरिका ने परमाणु बमों का यूज़ किया है, वो भी बिना किसी से सलाह लिए, और इसके पास में परमाणु बम है, ये आज तक किसी को पता नहीं था। दूसरी, स्टालिन ने इस कार्य की निंदा की। जब उन्होंने परमाणु बम डाले तो स्टालिन ने कहा यह बहुत गलत हुआ है और कहा कि मित्र राष्ट्रों से पूछे बिना यह करना चिंता का विषय है। मित्र राष्ट्रों से पूछे बिना यह करना चिंता का विषय है। परमाणु बम डालने के बारे में स्टालिन का ये विचार था और उन्होंने इसकी निंदा की।
अब जंग शुरू हुई। स्टालिन ने पड़ोसी देशों में कम्युनिस्ट नेताओं की सहायता करना शुरू कर दिया। जो रूस के प्रधानमंत्री थे स्टालिन, उन्होंने जो पड़ोसी देश थे उसमें कम्युनिस्ट जो नेता थे उनकी सहायता शुरू की, चाहे वित्तीय रूप से हो, कैसे भी प्रकार से। सरकारों पर कब्जा करना शुरू कर दिया और इसी प्रकार पोलैंड, हंगरी, बुल्गारिया, युगोस्लावाकिया जैसे देशों में कम्युनिस्टों की सरकार बन गई। मतलब उन्होंने क्या किया, जो स्टालिन थे इन्होंने कम्युन-, कम्युनिस्ट नेताओं की सहायता की और वहाँ पे साम्यवाद को फैला दिया धीरे धीरे। साम्यवादी विचारधारा के थे ये। अब देखिए, अमेरिका के राजदूत कैनन ने राष्ट्रपति ट्रूमैन को बताया, सूचित किया कि बढ़ते हुए साम्यवाद को रोको। मतलब स्टालिन जो कर रहा है, जो ये कम्युनिस्टों की जो सहायता कर रहा है, अपना साम्राज्य धीरे धीरे अपना क्षेत्र, अपनी शक्ति बढ़ाता जा रहा है, इसको आप रोको। किसने कहा? अमेरिकी राजदूत कैनन ने राष्ट्रपति ट्रूमैन से, लेकिन उन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। फिर क्या हुआ? ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री चर्चिल ने कहा कि लोहे का पर्दा गिर रहा है, अर्थात साम्यवाद बढ़ रहा है। ये भी किसे कहा उन्होंने? ट्रूमैन ने, ट्रूमैन को, सॉरी, ट्रूमैन को प्रधानमंत्री चर्चिल ने, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने, पूर्व प्रधानमंत्री थे जो चर्चिल, उन्होंने कहा कि लोहे का पर्दा गिर रहा है, मतलब साम्यवाद बढ़ रहा है। अपने क्षेत्र में भी साम्यवादी क्षेत्र यहाँ पे बढ़ता जा रहा है, मतलब रूस की ताकत को उन्हें रोकना चाहिए। अब ट्रूमैन ने अपना विचार बदला। ट्रूमैन के कुछ दिमाग में बात बैठी और घोषणा कर दी कि अमेरिका दुनिया के लोकतंत्र की अब क्या करेगा, रक्षा करेगा। सीधी सी बात है, दुनिया के लोकतंत्र की रक्षा करने का मतलब ये था कि बढ़ते हुए साम-, साम्यवाद को वो क्या करेगा, रोकेगा। उदारवाद यानी लोकतंत्र बनाम सर्वसत्तावाद यानी साम्यवाद का युद्ध शुरू हो गया। दोनों महाशक्तियों के बीच इतने तनावपूर्ण संबंध स्थापित हो गए कि किसी भी समय तृतीय या थर्ड विश्व युद्ध हो सकता था। ऐसा वातावरण हमेशा बना रहा। यह भय पूरी दुनिया में छा गया। पूरी दुनिया को ऐसा लगता रहा कि अमेरिका और रूस दोनों एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन हो चुके हैं और ये कभी भी तीसरे विश्व युद्ध को न्योता दे सकते हैं। तो ये जो डर के बादल थे ये पूरे विश्व में बुरी तरह से छा गए। अब दोनों महाशक्तियों ने यह रणनीति बनाई कि अपने अपने गुट बनाए जाएँ, मतलब अपने गुट में ज़्यादा से ज़्यादा देशों को जोड़ा जाए, जिनमें अधिक से अधिक देशों को खींचा जाए, उन्हें विशाल वित्तीय सहायता दी जाए। दोनों के पास दोनों महाशक्तियां थी, वित्तीय रूप से दोनों समर्थ, समर्थ थी, तो ये चाहते थे कि आसपास के देशों को अपने गुट में मिलाया जाए, उन्हें वित्तीय सहायता दी जाए, किसी भी प्रकार से प्रलोभन देकर अपने गुटों का प्रसार किया जाए। इस प्रकार दुनिया दो भागों में बटी। इसी ही, इसी जो ये जो घटना हुई दुनिया के दो भागों की बटने की, ये द्विध्रुवीयता कहलाई या इसे द्विध्रुवीयता कहा गया। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, ऐसी विचित्र स्थिति, इस समय ऐसी विचित्र स्थिति की ना शांति थी ना युद्ध, हर समय युद्ध का भय बना रहता था। बस ऐसा रहता था कि पता नहीं कब क्या हो जाएगा, शांति भी नहीं थी, युद्ध भी नहीं था, लेकिन बस इसीलिए इसको शीत युद्ध कह दिया जाता है। अब देखिए क्या हुआ, इसी स्थिति को, इसी स्थिति को एक अमेरिकी कूटनीतिज्ञ बर्नार्ड बारूच व एक पत्रकार वाल्टर लिपमैन ने शीत युद्ध का नाम दिया। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखिएगा कि शीत युद्ध का नाम किसने दिया, अमेरिकी कूटनीतिज्ञ बर्नार्ड बारूच और एक पत्रकार वाल्टर लिपमैन ने शीत युद्ध का नामकरण किया। तो ये शीत युद्ध की जो स्थिति थी, ना तो शांति थी ना युद्ध था, इसकी यह स्थिति थी। तो अगर आपने चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो जाए। ठीक है, अभी कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था, थोड़ी तबीयत भी ख़राब थी और भी कई सारे रीज़न थे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि रेगुलर आपके लिए वीडियो उपलब्ध करा सकूं, पूरा कोर्स करवा के आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करवा सकूं। तो आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए, आपका सपोर्ट चाहिए, बिल्कुल चाहिए, सपोर्ट करते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।